हाँ, मैं ट्रैफिकिंग के बारे में आपको बताता हूँ। ट्रैफिकिंग क्या होता है कि ट्रैफिकिंग का मीनिंग है कि how many user will visit your website, कितने यूजर आपकी website में विजिट कर रहे हैं उसको हम ट्रैफिक बोलते हैं। तो कितने सारे तरीके हैं टाइप ऑफ ट्रैफिकिंग, कितने सारे हैं। एसईओ ऑर्गेनिक ट्रैफिकिंग है, एसईएम पेड ट्रैफिकिंग है, SMO organic, SMM paid, same email marketing, mobile marketing, referral marketing, ये सारे ट्रैफिकिंग के अंदर आते हैं। ठीक है, कंटेंट मार्केटिंग हमारा एसईओ पे स्टार्ट हो, जैसे ही हमारा ये website वाला पार्ट कंप्लीट होगा तो हम एसईओ स्टार्ट करेंगे। एसईओ में ही कंटेंट राइटिंग, कंटेंट मार्केटिंग पूरा कवर अप करेंगे। ठीक है, कंटेंट मार्केटिंग का मीनिंग है अपने कंटेंट को प्रमोट कैसे करना है। इस तरह हम टाइप ऑफ कंटेंट सब कुछ ही डिस्कस करेंगे। मेरे ख्याल से अभी हम इस पे डिस्कस करते हैं, इस पे स्टार्ट करते हैं। ठीक है, जितने भी ऑनलाइन जो मुझे देख पा रहे हैं क्लियर है, स्टार्ट करें। ओके, वेरी नाइस। थोड़ा सा मैं रिवाइज वाला पार्ट करवाता हूं, सब कुछ ही कंप्लीट होगा। तो अभी ना, अभी आप लोग टाइप मत करना, छोड़ दो थोड़ी के लिए, उसको भी रेस्ट करने दो। अभी हम इस पर डिस्कशन करते हैं ना। हमने लास्ट क्लास में पहले डिस्कस किया था कि व्हाट इज website, website क्या होती है। Website is a online representation of your business. जो आपके बिजनेस को ऑनलाइन रिप्रेजेंट करती है उसको हम website बोलते हैं। एक और डेफिनेशन थी क्या, collection of different web pages is also known as website. आप लोगों ने हमेशा नोटिस किया होगा, कोई website विजिट किए आपको होम का page, about us, contact us, service, term and condition, ऐसे अलग-अलग पेजेस दिख रहे होंगे। ये सारे पेजेस का जो कलेक्शन है इसको भी website बोलते हैं। अब हम यहाँ पे क्या सीखने वाले हैं कि हम website कैसे बनाएंगे। सपोज आपने बोला कि सर मेरा एक बिजनेस है, किस चीज का बिजनेस है? सपोज बोला सर मेरा एक कोचिंग इंस्टीट्यूट है, मुझे उस अकॉर्डिंग ही website बनाने की, मैक्सिमम लोग क्या मेरे फैकल्टीज रजिस्टर कर ले, स्टूडेंट रजिस्टर कर ले, क्या हम बना पाएंगे? बिल्कुल हम ये भी कवर अप करेंगे। आपने बोला कि सर मेरा एक कॉर्पोरेट बिजनेस है, मैं एक डॉक्टर हूं, क्या मैं अपने लिए website बना पाऊंगा जिसमें मैं अपनी सर्विसेज दे सकूं? बिल्कुल हम इस पे भी काम करेंगे। ये सब कुछ ही होगा डिस्कस। इसमें जो सबसे फर्स्ट पॉइंट क्या है कि type of website based on development. WhatsApp का हमारे पास एक टॉपिक है पुष्पेंद्र, जिसका नाम है व्हाट्सएप मार्केटिंग। हम उसमें सब कुछ डिस्कस करेंगे। व्हाट्सएप मार्केटिंग में ब्रॉडकास्टिंग कैसे होती है, बल्क में मैसेज कैसे सेंड करते हैं, ये सभी डिस्कस करेंगे। ठीक है, थोड़ा सा पेशेंस रखना आप वहां तक, है ना। अभी हम इस पे करते हैं। देखो हमारे पास दो ही तरीके हैं website बनाने के, एक हमारा है स्टैटिक, दूसरा है डायनामिक। अब आप लोग बताओ जो हम यहाँ पे सीख रहे हैं हम कौन से टाइप के website बनाएंगे, कौन से टाइप के website बनाएंगे हम?
Ambika very nice, एक आंसर आया है। Nikita, Ritika very nice, Abhay very nice. देखो जो हम अभी सीखने वाले हैं, हम सीखेंगे डायनामिक website. रीजन क्या है, अगर आप अभी पूछो कि सर ट्रेंड में कौन सा है, तो ये आउट ऑफ ट्रेंड है, ये ट्रेंड में है। आजकल हर किसी को डायनामिक website बनवानी है और बननी होती है। अगर आप किसी डेवलपर से पूछोगे ना, वो सबसे पहले यही पूछेगा कि सर स्टैटिक या डायनामिक, तो आपको डायनामिक बोलना पड़ेगा। डायनामिक में भी वो पूछेगा सर नंबर ऑफ पेजेस, कितने पेजेस बनाने हैं। तो ये सब कुछ सीखेंगे। डायनामिक का मीनिंग है ऐसी website जिसमें हम जितने चाहें उतने पेजेस बना सकते हैं, कोई कोडिंग हमें करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, हम कोई भी कोडिंग नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली कमांड करेंगे, हमारे कमांड को कोडिंग में कन्वर्ट करेंगे। बहुत सारे टूल आ गए हैं और हम जितने चाहें उतने चेंजेस कर सकते हैं एक टाइम पे। वो काम हमारे डायनामिक में होगा। स्टैटिक में हम बहुत सारे एक्शन, बहुत सारे चेंजेस एक साथ नहीं कर सकते हैं, वन बाय वन करना पड़ेगा, पर उसके लिए कंपलसरी हमें कोडिंग करना पड़ेगा। ठीक है, अब एक क्वेश्चन आता है कि सर आप बोल रहे हो पूरे वर्ल्ड में जितनी भी website हैं, अच्छा एक क्वेश्चन है पीएचपी प्लस एच, हाँ अभी ये भी एक्सप्लेन करता हूँ। पूछोगे सर पूरे वर्ल्ड में जितनी भी website है सब कोडिंग पे बनी है, अगर मुझे कोडिंग देखनी है किसी website की तो कैसे देख सकते हैं? देखो बहुत सिंपल तरीका है। अगर आप पूरे वर्ल्ड में कोई भी website ओपन करना, कोई भी website, कोई भी website ओपन कर लेना, जैसा भी देखो मेरे पास यहाँ पे ओपन कौन सी है, फ्रीलांसर डॉट कॉम, आप सबने इसके बारे में सुना होगा। ये website किसके लिए, आप यहाँ से फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट ले सकते हो। कोई website ओपन करना, अभी मैं आपको सिर्फ ये दिखा रहा हूं, बाद में बताऊंगा भी इसके बारे में। कोई website ओपन करना, अगर आप लैपटॉप में हो तो आप कंट्रोल यू प्रेस कर देना, दूसरे टैब में इसकी पूरी कोडिंग ओपन होगी। जो लोग नॉर्मल है आप इसमें राइट क्लिक करना और आप ना एक बार राइट क्लिक करना, जैसे देखो मैंने यहाँ पे राइट क्लिक किया और देखो यहाँ पे एक पार्ट ओपन हुआ, कौन सा, जिसमें आपको दिख रहा है view page source. View page source में क्लिक करते ही क्या होगा, उसकी पूरी कोडिंग ओपन हो जाएगी। मतलब ये जो website बनी है ये पूरी कोडिंग पे बनाई गई है, ये पूरी कोडिंग पे है। अब आप ही बताओ कि अगर मुझे ये कोडिंग सीखनी है, और आप लोग जितने लोग बताओ ये कोडिंग कितने दिन में सीखोगे, कितने दिन में सीखोगे ये कोडिंग आप? इतनी सारी कोडिंग है, कितने दिन में? एक साल, पांच साल, अगले जन्म में? <laughs> एक बोला अगले जन्म पे।
दो साल। देखो ये लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, इसके लिए हमें बहुत कुछ सीखना पड़ जाएगा। तो मैं ये आपको नहीं सिखाने वाला हूं, मैं ये नहीं सिखाऊंगा आपको। मैं क्या सिखाऊंगा, मैं एक ऐसा टूल सिखाऊंगा जिसकी हेल्प से ये पूरी कोडिंग होगी, पर कोडिंग मैं नहीं करूंगा। कोडिंग कौन करेगा? टूल करेगा। कौन सा टूल है उसी का मैं आपको बताने वाला हूं, सब कुछ, सब कुछ बता रहा हूं, है ना। किसी कोडिंग की जरूरत नहीं है। आज की डेट में देखो बहुत सारी टेक्नोलॉजी आ गई है, आपको ज्यादा कोडिंग, ज्यादा लॉन्ग टर्म पे काम नहीं करना। हम स्मार्ट वर्क करेंगे, हम पूरी website बना देंगे, हम एक भी कोडिंग नहीं करेंगे, ठीक है। और एक चैलेंज जो आपके साथ मैं कर रहा हूं, हाँ सब कुछ प्रैक्टिकल है, सब कुछ प्रैक्टिकल है, थ्योरी में कुछ भी नहीं है। थोड़ा सा आपको समझाने के लिए समझा रहा हूं, हम हर चीज प्रैक्टिकल ही करेंगे, ठीक है। अब जो आपको समझना है, किसी को इस पे डाउट है, हमने फ्राइडे कर लिया था, वेरी नाइस, थोड़ा सा मैं रिवाइज करवा रहा हूं, कुछ लोग नए भी होंगे, ठीक है। अच्छा, अगर आप पूछो सर सबसे पहले हम कौन सी website सीखेंगे सबसे पहले और सबसे इजी क्या है, तो देखो सबसे इजी ये है इंफॉर्मेटिव website, जिसको हम बोलते हैं ब्लॉगिंग website. किसी को पता है ब्लॉगिंग क्या होता है? Blogging, blogging, what is blogging? हाँ देखो एक राहुल का क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि कोडिंग और टूल में क्या एडवांटेज है। देखो जितने भी बड़े-बड़े डेवलपर्स हैं उन्होंने पता क्या किया, उन्होंने एक टूल बनाया जो कि कोडिंग ना करने वालों के लिए था। अब सपोज करो मैं टेक्निकल हूं, मैंने एक ऐसा टूल बना दिया जिससे जो नॉन टेक्निकल पर्सन है बिना कोडिंग के website बना सके, ठीक है, इसलिए वो टूल बना दिया गया। Very nice, sharing information about particular things, very nice. देखो ब्लॉगिंग का मीनिंग है जो आपकी expertise है उसके बारे में Information शेयर करो, कहां पे अपनी website से, वो हम इंफॉर्मेटिव साइट भी बोलते हैं, उनको ब्लॉग भी बोलते हैं। उसी में सबसे मेजर पार्ट है कंटेंट मार्केटिंग का। और सबसे इजी website ये है, आप लोग नोट डाउन कर लेना। सबसे पहले हम यही सीखने वाले हैं, सबसे पहले यही सीखेंगे कि ब्लॉगिंग में इंफॉर्मेटिव website कैसे बनाते हैं या ब्लॉगिंग website. इसी में आप कोई सा भी food blogging, news blogging, travel blogging, जो चाहो वो बना लेना, मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखा दूंगा इसमें, ठीक है। कोई भी टॉपिक पिक करना, कोई भी टॉपिक, कॉन्सेप्ट तो वही है ना कि मैंने आपको सिखा दिया कौन सा अपाचे है ना, अपाचे 150 सिखा दी, और आपको मैंने पकड़ा दी कौन सी, मैंने आपको दे दी स्कूटी, चलाने में दिक्कत आएगी क्या? अच्छा कुछ कुछ पूछ रहे हैं पीएचपी का फुल फॉर्म में क्या है, जरा आप में कोई आंसर करो, पीएचपी का फुल फॉर्म क्या है?
मेरी वॉइस सही है ना? मेरी वॉइस परफेक्ट है? पूर्णिमा, आपको मेरी वॉइस सही आ रही है? सौरभ परफेक्ट, ओके, ठीक है। अब पहले हम ये सीखेंगे, बहुत इजी है, थोड़ा सा इसके क्या लेवल अप करेंगे। सेकंड हम ये सीखेंगे कॉर्पोरेट website. अगर आप पास कोई बिजनेस है, कोई प्लान कर रहे हो आगे, कुछ मुझे सर्विस प्रोवाइड करनी है, किसी भी चीज के लिए मुझे बिजनेस website बनानी है, तो हम सेकंड वाला पार्ट ये सीखेंगे कि how to create corporate website या बिजनेस website. थोड़ा सा इसके क्या है, अपर लेवल पे है। जब आप एक बार सीख जाओगे ना तो ऐसी website आप सिर्फ दो घंटे बना दोगे, दो घंटे से भी कम में बना दोगे। कॉर्पोरेट में थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है क्योंकि सर्विसेज अलग होती है, नंबर ऑफ पेजेस ज्यादा होते हैं। थर्ड हम सीखेंगे इन E-commerce website. या तो आप बोलो कि मुझे सेम अमेज़न या फिर फ्लिपकार्ट जैसी website बनाए, तो हम ये वाला पार्ट सीखेंगे। थर्ड है, थोड़ा सा टिपिकल है पर इसमें प्रोसेस बहुत बड़ा है, इसलिए सबसे ज्यादा पैसे लोग इसके चार्ज करते हैं। क्यों? क्योंकि पता है सबसे महंगी website यही है E-commerce. क्यों? कुछ टॉप कुछ हार्ड नहीं है। प्रिंस बोल रहे हैं सर बहुत हार्ड है ये, कुछ भी हार्ड नहीं है, बस सीखने वाली बात है और आपका सिखाने वाला बात है। ज्यादा layout very nice, number of product बहुत ज्यादा है, है ना, इसलिए इसमें है। अभी यहाँ पे जितने लोग आ गए हैं किसी को कुछ भी परचेस थी वो नहीं करना है ना, सब कुछ फ्री में सिखा रहा हूँ। प्रोडक्ट बहुत ज्यादा है तो उसके इसका क्या होता है, कॉस्ट बढ़ जाती है, ठीक है। तो हम यही चीज करने वाले हैं। हाँ, लिस्टिंग वाला पार्ट में होता है कंज्यूमिंग, करेक्ट। पेमेंट गेटवे, ये सारे प्रोसेस लंबे होते हैं, इन सब में कुछ भी प्रोसेस नहीं होता। देखो पेमेंट गेटवे कहीं लगता, पेमेंट गेटवे इसमें लगता है कि मुझे पैसे लेने हैं डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, इसके अलावा ऑनलाइन पेमेंट हो जाए, नेट बैंकिंग हो जाए, इसके अलावा होता है ना कि हमारे Google पे, फोन पे, तो ये सब इसमें इंप्लीमेंट करने थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है। पेशेंस रखोगे तो मैं आपको ये बहुत अच्छे सिखा दूंगा।